सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पर मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं KUMARI PRIYANKA आ गई हूँ कक्षा तीन की हिंदी लेकर। बच्चों, आज हम सभी पाठ एक पढ़ने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है कक्कू, ठीक है? इस कविता में कक्कू नाम का एक बच्चा है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। यह बड़ा ही शैतान है, ठीक है? छोटी छोटी बातों पर परेशान हो जाता है, चिढ़ जाता है, रूठ जाता है, झगड़ा कर लेता है है ना? तो हमें इस कक्कू की तरह बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमें मिलजुल कर प्यार से रहना चाहिए। चलिए इसी संदेश के साथ इस कविता को पढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं। चलिए। नाम है उसका कक्कू, कक्कू माने कोयल होता, लेकिन यह तो दिन भर रोता, इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, कहते इसको सक्कू। नाम है इसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। बच्चों, इस बच्चे का नाम कक्कू है, ठीक है? लेकिन यह कोयल की तरह बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कक्कू का मतलब क्या होता है? कोयल। लेकिन यह दिन भर रोता रहता है, इसीलिए सब इसे चिढ़ाते भी हैं और इसे क्या कहते हैं बच्चों? सक्कू, ठीक है? नाम है उसका कक्कू। चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये कक्कू आगे क्या-क्या करता है। बड़ा ही शैतान बच्चा है, ठीक है? हमें इसकी तरह बिल्कुल भी नहीं बनना है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर क्या कहा गया है कविता में? कोयल माने मिश्री जैसी मीठी जिसकी बोली, यह तो जाता भड़क करो जब इससे तनिक ठिठोली। कोयल माने मिश्री जैसी मीठी जिसकी बोली, यह तो जाता भड़क करो जब इससे तनिक ठिठोली। इसीलिए तो कभी कभी हम कहते इसको भक्कू, नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। बच्चों, कोयल का मतलब क्या होता है? मिश्री जैसी जिसकी बोली है ना, कोयल बहुत मीठा बोलती है, लेकिन कक्कू बिल्कुल भी मीठा नहीं बोलता था। छोटी-छोटी बातों पर भड़क जाता था, यानी गुस्सा हो जाता था। अगर कोई उसके साथ ठिठोली कर लेता था, यानी अगर किसी ने ज़रा सा मजाक क्या कर लिया, कक्कू बहुत गुस्सा हो जाता था, है ना? इसीलिए सभी इसे भक्कू भी कहते थे। चलो अब देखते हैं आगे कक्कू के बारे में क्या कहा गया है। कक्कू वह जो गाना गाए, बात बात पर जो चिढ़ जाए, रहता मुँह जो सदा फुलाए, गाना जिसको जरा ना आए। रहता मुँह जो सदा फुलाए, गाना जिसको जरा ना आए। ऐसे झगड़ालू को अब से, ऐसे झगड़ालू को अब से, क्यों न कहे हम झक्कू।
नाम है उसका कक्कू, नाम है उसका कक्कू। बच्चों, कक्कू बहुत ही मीठा गाना गाती है है ना? लेकिन ये जो कक्कू है, इसे ना गाना गाने आता था, है ना? छोटी छोटी बातों पर चिढ़ जाता था, गुस्सा हो जाता था, मुंह फुला के बैठ जाता था, यानी नाराज़ हो जाता था और सबसे झगड़ा करता रहता था। इसीलिए सभी इसे क्या कहते थे? झक्कू भी कहते थे। ठीक है बच्चों, तो ये एक प्यारी सी कविता है कक्कू के बारे में। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये कविता बहुत अच्छी लगी होगी। आप सभी इस कविता को आज घर पे बैठ के खुद से पढ़ेंगे भी और लिख करके भी देखेंगे। ठीक है बच्चों, इस कविता को लिखा है रमेश चंद्र शाह ने। बहुत ही अच्छी कविता थी। तो आप लोगों के लिए होमवर्क यही है कि आज इस कविता को याद करेंगे और लिख करके देखेंगे। ठीक है बच्चों, क्योंकि लिखना बहुत आवश्यक है। याद करना जितना ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी लिखना भी है। आप लिख करके भी देखेंगे और मन से पढ़िए, अपना ध्यान रखिए। ठीक है, हैंड सैनिटाइज करते रहिए। ठीक है बच्चों, अगली कक्षा में मैं फिर आऊँगी और इस पाठ के प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, keep study. Thank you so much.